कई सीरियल की शुरुआत होती है और साल दो साल में वो सीरियल बंद भी हो जाते हैं, जिसके पीछे की कई वजह होती है। कहानी दर्शकों को पसंद नहीं आती, कैरेक्टर्स खास पसंद नहीं आते और उन एक्टर्स की एक्टिंग पसंद नहीं आती। लेकिन कुछ सीरियल्स ऐसे भी होते हैं जिनकी कहानी लिमिटेड ही रखी जाती है, उन्हें खामखा खींचा नहीं जाता और उसे फैंस पसंद करते हुए भी देखे जाते हैं, तो वहीं उनके किरदारों को भी पसंद करते हुए नजर आते हैं। एक ऐसा ही स्टार प्लस का सीरियल था suhani si ek ladki, जिसकी आज हम अपनी इस रिपोर्ट में बात करने जा रहे हैं। suhani si ek ladki में आप सभी ने देखा सुहानी किरदार को निभाते हुए अदाकारा rajshree rani को, जो कि दिखने में बहुत सावली है। अब इसी पर खूब सवाल खड़े भी हुए और उन्हें कई तकलीफें झेलनी भी इस बात पर पड़ी है। जी हाँ, उन्हें कई तकलीफें झेलनी पड़ी हैं इन बातों पर, क्योंकि सावली होने के कारण उन्हें टीवी इंडस्ट्री में काम मिल ही नहीं पा रहा था। फतेहपुर में जन्मी सुहानी सी ये लड़की का सपना बचपन से ही काफी सुहाना था कि वो तो अदाकारा बनेगी, तभी तो हिम्मत कर कर वो Bollywood इंडस्ट्री में पहुंच भी गई काम के लिए। लेकिन वहां हासिल नहीं हुआ उन्हें कोई काम। टीवी इंडस्ट्री में भी अपने हाथ आजमाती रही। कई सालों तक उन्होंने छोटे मोटे रोल्स भी निभाए, जैसे कि उनका डेब्यू हुआ मधुबाला एक इश्क एक जुनून से, लेकिन तब भी उन्हें खासा पहचान हासिल नहीं हुई। उन्होंने सावधान इंडिया, हॉन्टेड नाइट जैसे शोज में भी काम किया और वो नजर आई काम करते हुए एक यावन, तेरे शहर में और सी I D जैसे शोज में भी। लेकिन उन्हें फुल फ्लेश्ड रोल, एक अहम भूमिका निभाने का मौका suhani si ek ladki show में ही मिला, जिनकी डिमांड ही एक सावली लड़की की थी। ये कहानी ही उस पर पूरी तरह से आधारित थी। पहले वो शादी हो नहीं पा रही थी, लेकिन जब शादी होने लगी, वो भी उसकी नहीं उसके दोस्त की, जो कि उसकी पक्की दोस्त हुआ करती थी, बहनों की तरह वो रहा करते थे। उसने अपनी प्यार में पड़कर अपनी ही दोस्त की शादी उस लड़के से करवा दी जिसके साथ उसकी शादी होने वाली थी, और इस किरदार को अदा किया था साहिल मेहता ने। अब इस सावली लड़की को परिवार वालों ने पहले तो एक्सेप्टेंस दी नहीं, लेकिन धीरे धीरे उसने परिवार वालों के सामने जगह हासिल जरूर कर ली। rajshree rani ने इस किरदार को बहुत ही ज्यादा बखूबी निभाया, लेकिन ये शो अब खत्म हो चुका है। फैंस के दिलों में आज भी इस शो को लेकर कई यादें जरूर ताज़ा हैं। कई सीख ये देता हुआ शो नजर आया तो एंटरटेनमेंट का भी डोज लेकर सभी के सामने आया। लेकिन बात की जाए अगर rajshree rani की, तैंतीस साल की rajshree rani इस शो के बाद काफी लंबा ब्रेक लेती हुई भी देखी गई थी और आखिरी शो उनका रहा है ये जादू है जिनका, जो स्टार प्लस पर अभी भी चल रहा है, लेकिन इस शो में उनका किरदार बहुत ही ज्यादा छोटा रहा है। वेल, आप सभी को अगर ये शो आज भी याद है, उनकी एक्टिंग पसंद है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल ना जाएं।